हेलो थ्री फैमिली, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होगा और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो चलो फटाफट से अपने एपिसोड को एक्सप्लेन करना स्टार्ट करते हैं और देखते हैं अब आगे क्या होने वाला है। लेकिन उससे पहले लाइक कर दो, comment, subscribe नहीं किया तो subscribe ही कर लो। ऑब्वियसली आप में से काफी सारे लोगों ने तो पहले ही कर दिया होगा। तो चलो चलते हैं आगे। मैं बता देता हूँ पिछला एपिसोड आप लोग को। पिछले एपिसोड में हमने देखा था यूमो स्ट्रांग हो जाता है और एल्डर कुई के साथ वो फिर से फाइट स्टार्ट करता है। दूसरी तरफ जोयान ने ड्रैगन स्नेक का ब्लड ले लिया था, जहां जो जूजान नाम का एक बंदा आता है जो जियान को रोकना तो चाहता है, लेकिन तभी दो मूनार चैंपियन लेवल के वॉरियर्स के बीच की फाइट के कारण बंदे को वहां से भागना पड़ता है। देन हमने देखा था यूमू एक पावरफुल अटैक करता है जो कि होता है एक फॉर्मेशन जो काफी खतरनाक थी और एल्डर कोई उसके अंदर फंस जाते हैं। दूसरी तरफ जोयान बुसाओ की और जियोयो वो तीनों लोग इनर कोर्टयार्ड के अंदर आ जाते हैं। हालांकि इस फॉर्मेशन से एल्डर कोई काफी ज्यादा इंजर्ड हो गए थे, लेकिन वो फिर भी जिंदा थे। साथ ही यूमू भी काफी थक गया था। तभी वहां पे पहुंच जाते हैं ग्रेट एल्डर जो कि हेवनली सावरेन लेवल पर थे और ग्रेट एल्डर के वहां पहुंचते ही एल्डर कहते हैं मैंने सरमाउंटिंग एल्डर और प्रोफाउंड एल्डर को भी बुला रखा है और वो भी आते ही होंगे, जिसके बाद हम तुम्हारी लंका लगा देंगे। ये सुनकर यूमू की फट जाती है और वो नौ दो ग्यारह हो जाता है और साथ ही वो कहता है कि मैं फिर आऊंगा। दूसरी तरफ हमने इन जिक्सवान को देखा था जहां पे ब्लैक फॉक्स आ रही होती है एविस के अंदर और ऐसा लग रहा था कि दूसरा बंदा भी वहां से बाहर आने वाला है। देन हमने जियोतियाने को देखा था जिसने थंडर क्लाउड क्लेन के तीनों ही लोगों को मार दिया था। और उसके बाद इनर एकेडमी का सीन देखा था जहां पे सभी लोग काफी ज्यादा खुश थे और कुछ उदास थे। और ये एपिसोड मैंने वहीं एंड किया था, तो ये वाला एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें स्टूडेंट दिखाई देते हैं जो कि खुश तो होते हैं लेकिन साथ ही साथ दुख भी थे, क्योंकि इसमें यूनलो एकेडमी को काफी बड़ी कीमत चुकानी पड़ी थी और कुल सेवन एल्डर्स अपनी जान गंवा चुके थे। साथ ही यूनलो एकेडमी अब वापस से अपनी पोजीशन में आ गई थी, इसलिए सभी लोग यूनलो एकेडमी को रिक्रिएट करने में लगे हुए थे और एल्डर साउ और एल्डर बो इन चीजों पर ध्यान दे रहे होते हैं। साथ ही उन्हें यह भी पता था कि यह फाइट बहुत जल्दी ही पूरे स्टार फील्ड में फैल जाएगी। जिसके बाद हमें सीन दिखाया जाता है ग्रीन लोटस रॉड सेक्ट का, जो कि स्टार फील्ड के वेस्ट डायरेक्शन में था और माउंटेन से घिरा हुआ था। साथ ही यहाँ का कोई और ड्रैगन रॉड की तरह होता है जो कि किसी भी चीज को डिवाइड कर सकता था और एक नॉर्मल पर्सन तो इस बैरियर के आसपास आने की हिम्मत भी नहीं करता था। जिसके बाद एक नॉर्मल से ग्रीन माउंटेन के ऊपर व्हाइट कलर के कपड़े पहने हुए एक पर्सन ग्रीन चट्टान में पालथी मार के बैठा हुआ था। उसकी जो आईब्रोज होती है वो स्लॉट के आकार की थी और ऑब्वियसली अपना मुंह युवांग था। तो मुँह युवांग के पीछे एक ओल्ड वॉइस आती है जिससे मुँह युवांग खुद को कंट्रोल करता है और पलटने से पहले थोड़ा सा शौक होते हुए ग्रीन कलर के कपड़े पहने हुए एल्डर को देखता है तो तुरंत ही खड़ा होते हुए उन्हें ग्रीट करते हुए कहता है ये डिसाइबल मास्टर को ग्रीट करता है। तभी मास्टर कहते हैं यूलो एकेडमी पर ब्लैक नीदरलैंड ने एम्परर ने अटैक किया था और आपके लिए परेशान होना काफी नहीं है। साथ ही ये ओल्ड एल्डर जिनके कपड़े ग्रीन थे, बाल सफेद थे और चेहरा काफी यंग था, वो मू युआंग को देख रहे होते हैं और मोस्ट ऑफ टाइम तो ये हमेशा ही अपने रिट्रीट पर रहते थे, लेकिन मू युआंग जैसे डिसाइबल को देखकर वो अपने रिट्रीट से बाहर आए थे और उन्होंने मू युआंग को अपना डिसाइबल एक्सेप्ट किया था। तभी मू युआंग कहता है हाँ, और इस टाइम पे मू युआंग की मुट्ठी कसी हुई होती है और सिर झुका हुआ होता है, क्योंकि उसने जब फर्स्ट टाइम सुना था कि नीदरलैंड एम्परर ने युनलो एकेडमी में अटैक कर दिया था तो उसे मुयू की काफी ज्यादा चिंता हो रही थी, क्योंकि अगर इसकी वजह से मुयू को कुछ हो जाता तो वो सोच भी नहीं सकता था कि वो क्या करता। और इस टाइम पे वेट करते करते लगभग वो पागल ही हो चुका था। साथ ही ये काफी अच्छा था कि उसे कुछ नहीं हुआ था। तभी एल्डर मू युआंग की तरफ देखते हुए कहते हैं, पाथ ऑफ स्वॉर्ड बॉडी और माइंड का कल्टीवेशन है, लेकिन मुझे लगता है आपको हार्ट का भी कल्टीवेशन करना चाहिए। हालांकि आपकी स्ट्रेंथ और आपकी सोल टेन थाउजेंड में से एक है, लेकिन आपको हार्ट की कल्टीवेशन करना काफी जरूरी है, क्योंकि जो लोग ग्रेट चीजों को अचीव करने के बारे में सोचते हैं वो कभी भी टेंशन में नहीं होते। और ऐसा कहते हुए एल्डर मू युआंग को उसकी वीकनेस बताने लगते हैं। ये सुनकर मू युआंग तुरंत ही एल्डर की तरफ देखते हुए कहता है कि एल्डर कहा जाता है कि एक सक्सेसफुल पर्सन वही होता है जो कि अगर किसी को प्रोटेक्ट करना चाहता है तो वो उसे प्रोटेक्ट कर सकता है ताकि उसे कोई भी नुकसान ना पहुंचा सके। तो क्या आपकी नजरों में केवल मॉन्स्टर बनना ही पावरफुल माना जाता है? ये सुनकर एल्डर अचानक से रुक जाते हैं और उसके बाद मू युआंग की तरफ देखते हुए कहते हैं, आपकी प्रेजेंट टाइम की स्ट्रेंथ के साथ आप किसी को भी प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो क्या आपको लगता है कि आप ऐसा कर सकते हैं? आप में क्या स्ट्रेंथ है? भले ही उस टाइम पे युनलो एकेडमी ही क्यों ना हो, अगर ग्रेट एल्डर टाइम पर नहीं आए होते तो क्या तुम्हें लगता है कि तुम अपनी सिस्टर को प्रोटेक्ट कर पाते? जो ग्रेट चीजों को मास्टर करते हैं या कि फिर जो ग्रेट पावर हाउसेस होते हैं वो केवल मॉन्स्टर लेवल के पावर हाउसेस नहीं होते, बल्कि वो वर्ल्ड के अंदर के सभी लोगों को प्रोटेक्ट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी रखते हैं। और ऐसा कहते हुए एल्डर वहां से चले जाते हैं, जबकि मू यांग एक गहरी सोच में पड़ा रहता है। जिसके बाद स्टारफील्ड के साउथ एरिया में हमें काफी डीप वैली दिखाई जाती है जो काफी ऊबड़ खाबड़ चोटियों से भरी हुई होती है और यहाँ पे चारों तरफ किलिंग इंटेंट ऑरा फैला हुआ होता है और इस ऑरे को फील करके कोई भी यहाँ पे दम घुटने से मर सकता था। और ये होता है लाइफ लेट है लाइफ लेस हेवन सेक्ट, जहाँ पे एक बंदा कहता है, लिन डाओ, युनलो एकेडमी को ब्लैक नीदरलैंड एम्परर ने डिस्ट्रॉय कर दिया है। इतनी कम ताकत वाली एकेडमी फोर एकेडमी कंपटीशन में नंबर वन कैसे बन गई? लगता है इस साल की चार एकेडमी कंपटीशन को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया है। जिसके बाद एक ब्लैक स्क्वायर दिखाया जाता है जो कि काफी खतरनाक और वाइल्ड ऑरे से भरा हुआ होता है और उसके ऊपर घने ब्लैक क्लाउड्स होते हैं और यहाँ पे काफी कोल्ड ऑरा फैला हुआ होता है और यहाँ के हर लोगों का दिल बिल्कुल फौलाद की तरह होता है। और इस प्लाजा के ऊपर ब्लैक कलर के कपड़े पहने हुए कुछ लोग खड़े हुए होते हैं और उनमें से दस या कि उससे ज्यादा थे और ये सभी लोग लाइफलेस हेवनली सेक्ट के डिसाइबल थे। और यहाँ पे एक नुकीली नाक वाले यंग मैन ने कोल्ड हंसी के साथ मू युआंग से लिन डाओ से ऐसा कहा हुआ होता है। तभी एक बंदा कहता है, बू यांग, तुम्हें चीजों को थोड़ा सोच समझ कर कहना चाहिए। फोर एकेडमी कंपटीशन को हेवन द्वारा डिसाइड किया जाता है, फिर तुम ऐसे बकवास कैसे कर सकते हो? और इसके बाद ग्रुप का एक लीडर जो कि लंबा पतला यंग मैन होता है तुरंत ही उसे डांटता है और एक कोई और है जो कि उसकी बॉडी से रिलीज होता है वो लगभग सभी की बॉडी को कुछ टाइम के लिए जमा सा देता है। और इस पर्सन ने पहले ही लाइफलेस हेवनली सेक्ट में हेवनली स्लॉटर कोई को समझ लिया था, इसलिए दूसरों के सामने उसका जो रेजिस्टेंस था वो काफी ज्यादा खतरनाक था। तभी वो वांग नाम का लड़का तुरंत ही कहता है, बिग ब्रदर लुओ, आप तो काफी ज्यादा सीरियस हो रहे हैं, मैं तो बस कुछ चुटकुले जोड़ रहा था।
इसमें इतना सीरियस होने की क्या बात है। और इस टाइम पे उसकी आंखों में जो एरोगेंट बिहेवियर और डिसरिस्पेक्टेड वे में उसने जो बात कही होती है उससे साफ पता चल रहा होता है कि यह बंदा युनलो एकेडमी को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। हालांकि तभी अचानक लिंडाओ की बॉडी से कोल्ड किलिंग इंटेंट ऑरा निकलता है और अगले ही पल वू वांग वू यांग इसे फील करके काफी ज्यादा डर जाता है, यहाँ तक कि वो अपने आप को हिलाने डुलाने में तक कैपेबल नहीं था और उसे ऐसा फील होता है जैसे कि किसी आइस के ब्लॉक के अंदर उसे सील कर दिया गया हो। तभी ग्रुप का लीडर तुरंत ही कहता है, लिंडाओ तुम क्या कर रहे हो? हमारे सेक्ट में एक डिसाइबल के ऊपर अटैक करना काफी बड़ा अपराध है, यहाँ तक कि एल्डर म्यू रोंग भी तुम्हें नहीं बचा सकते अगर तुम ऐसा कुछ करते हो तो। और इसके बाद उसके चारों तरफ के जो दर्जनों लोग होते हैं तुरंत ही लिंडाओ को चारों तरफ से घेर लेते हैं। ये देखकर लिंडाओ हल्के से स्माइल करता है और अपने आसपास के चारों तरफ के लोगों को देखता है। तो लिंडाओ की बॉडी से और भी स्ट्रॉन्ग किलिंग इंटेंट ऑरा निकलता है जो कि एक कोल्ड एयर जैसा होता है, जिससे सभी लोग की सांसें लेना ज्यादा मुश्किल हो गया था। तभी ग्रुप का लीडर तुरंत ही कहता है, स्काई स्लॉटर कोई rank three rank three sky slaughter कोई। इस टाइम पे उसका चेहरा और भी ज्यादा शौक होता है। उसे पता था कि स्काई स्लॉटर कोई को नाइन लेयर्स में डिवाइड किया गया था और उसे दूसरी लेयर तक पहुंचे हुए दो साल बीत चुके थे, लेकिन आधे साल से भी कम के टाइम में लिंडाओ ने वास्तव में थर्ड लेयर को भी समझ लिया था और थर्ड लेयर की स्लॉटर कोई पहले ही उससे बहुत ज्यादा दूर थी जिसका वो मुकाबला कर सकता था। इसलिए आसपास के सभी लोग काफी ज्यादा डरे हुए होते हैं और लिंडाओ को देख रहे होते हैं जिसके फेस पे कोई भी इंप्रेशन नहीं था। तभी लिंडाओ कहता है, बू यांग, मुझे नहीं लगता कि यह मजाक था, साथ ही मैं तुम्हें बता देता हूँ तुमने मुझे नाराज किया है। जिसके बाद लिंडाओ चुपचाप मुड़ता है और जाते हुए तुरंत ही उसकी आवाज सभी के कानों पर पड़ती है और वो कहता है, मैंग जुआन गैंग से कहो मैं थक गया हूँ और मैं इस कंटिन्यू बैठक में अब और पार्टिसिपेट नहीं करूंगा। जिसके बाद बू यांग और बाकी लोग लिंडाओ को जाते हुए देखते हैं तो वो लोग काफी ज्यादा शौक होते हैं। उन्हें पता था कि मैंग जुआन गैंग स्काई स्लॉटर कुई के थर्ड लेयर पर पहुंच गए थे, जो कि उनमें से सबसे बेस्ट थे और सबसे टैलेंटेड भी। और क्योंकि लिंडाओ का भी स्लॉटर कुई सेम ही लेवल पर पहुंच गया था तो अब लिंडाओ को उसके ऑर्डर सुनने की कोई भी जरूरत नहीं थी। तभी काफी देर बाद ग्रुप का लीडर तुरंत ही कहता है, क्या मोस्टर लेवल टैलेंट है, ये बंदा हम सबसे आगे निकल गया। दूसरी तरफ उसके बगल में तो बू यांग का चेहरा पीला पड़ गया होता है। उसे पता था कि हर महीने लाइफलेस हेवनली सेक्ट में या कि स्काई सेक्ट में एक कंपटीशन होता है और भले ही वो जिंदा रहे या मर जाए, लिंडाओ को उसने नाराज किया था तो उस कंपटीशन में अगर वो दोनों भिड़ते हैं तो उसकी मौत तो पक्की थी। ले और उड़ी हुए घूम ले। जिसके बाद युनलो एकेडमी का सीन दिखाया जाता है और जब जोयान अपनी आंखें खोलता है तो लगभग आधा महीना बीत चुका था और इस टाइम पे यूनर और काली ने एक पल के लिए भी जोयान को नहीं छोड़ा था। दूसरी तरफ बूसाओ की और मुयू अक्सर ही जोयान से मिलने आते थे। दूसरी तरफ गुयान और जुकुन के लिए वो ले इंग और यान जिन इनके साथ मिलकर एल्डर बू के साथ ज्यादातर टाइम बिताते थे और उन्होंने आउटर कोर्टयार्ड को वापस से रिक्रिएट करने के लिए कड़ी मेहनत की थी। हालांकि भले ही वो एल्डर साउ चाहते थे कि ये चारों जोयान के लिए अपना ज्यादा ध्यान दे, लेकिन वो युनलो एकेडमी को कवर करने में ज्यादा टाइम दे रहे थे।
क्योंकि वो ब्लीक नेदरलैंड एम्परर के साथ फाइट में कुछ भी कंट्रीब्यूट नहीं कर पाए थे। तभी जोयान को जागते हुए देखकर यूनर तुरंत ही जोयान के सिर को अपने हाथ फेरते हुए कहती है, बुरा नहीं, ऐसा लगता है कि ग्रैंड माँ वाई का जो ट्रीटमेंट है वो काफी इफेक्टिव है और काफी प्यार भरी नजरों से जोयान को देखती है। तभी जोयान कहता है, लगता है मैंने तुम सभी लोगों को टेंशन में ला दिया था। जिसके बाद जोयान अपने बेड से उठता है तो तुरंत ही अपनी बॉडी में ओरिजिन क्वी को फील करता है, जो कि धीरे धीरे बढ़ रही थी। तभी बूसाओ की अचानक से डोर के अंदर आती है और तुरंत ही कहती है, ग्रैंडफादर और एल्डर साओ भी आपके लिए काफी ज्यादा टेंशन में है और कई बार वो आपसे मिलने के लिए भी आज सोच रहे थे, लेकिन वो आउटर कोर्टयार्ड के रिक्रिएशन में काफी ज्यादा बिजी हैं, इसीलिए वो आपको यहाँ पे देखने के लिए नहीं आ सकते। और इसके बाद बूसाओ की जोयान को अपने बेड से उठता हुआ देखकर काफी ज्यादा खुश होती है। तभी जॉन कहता है, मैं काफी अच्छा हूँ और अब किसी को भी चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है, वैसे एल्डर सू कैसे हैं? क्योंकि जॉन को पता था कि एल्डर सू भी काफी हैवीली इंजर्ड हो गए थे और उन्हें तो यूमू ने खुद कंट्रोल किया था। तभी बूसाओ की कहती है, वो हैवीली इंजर्ड हैं और अभी तक नहीं उठे, साथ ही उन्हें यूमू ने कंट्रोल किया था, इसीलिए ग्रैंडमा वाई को डर है कि उसके अंदर कोई छिपा हुआ खतरा ना हो, इसीलिए वो उसे और भी ज्यादा टाइम दे रही है। हालांकि बूसाओ की को यह पता होता है कि एल्डर सुजियांग खतरे से बाहर हैं। तभी उन्हें सिर हिलाते हुए जोयान को देखती और कहती है, अब जब ग्रेट एल्डर यहाँ पे आ गए हैं तो हम में से किसी को भी परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। तभी जोयान और यूनर को एक दूसरे की तारीफ करते हुए देखकर बूसाओ की जोयान की तरफ देखती और कहती है, जोयान क्या तुम थोड़ी देर के लिए बाहर आ सकते हो, मुझे तुमसे कुछ कहना है। ये सुनकर जोयान और यूनर दोनों ही दंग रह जाते हैं। तभी यूनर जोयान की तरफ देखती है तो जोयान सिर हिलाते हुए तुरंत ही बूसाओकी की तरफ देखते हुए चला जाता है। जिसके बाद बूसाओकी बूटन पीक के एक ओपन एरिया में होती है और इस जगह से इनर एकेडमी के काफी सारी जगहों को देखा जा सकता था। तभी बूसाओकी कहती है, युल्लो एकेडमी को इस बार काफी बड़ा नुकसान हुआ है और अगर ये फॉर्मेशन के सपोर्ट के लिए नहीं होता तो न केवल आउटर कोर्टयार्ड बल्कि इनर कोर्टयार्ड भी पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया होता। साथ ही वो देख सकती थी कि यहाँ पे आउटर कोर्टयार्ड के काफी सारे डिसाइबल्स थे और क्योंकि आउटर कोर्टयार्ड को फिर से रिक्रिएट किया जा रहा था इसीलिए कुछ टाइम के लिए वो केवल यहीं पर रह सकते थे। दूसरी तरफ जब जियो यान ये सुनता तो चुपचाप अपना सिर हिला देता है। तो वूसाओ की कहती है, युल्लो एकेडमी एक ऐसी जगह है जहाँ पे मैं अपने बचपन से रही हूँ और मुझे ये काफी ज्यादा प्यारी है, लेकिन यूमू और उन बास्टर्ड ने आउटर एकेडमी को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दिया है और मैं पावरलेस फील कर रही हूँ। मैंने बचपन से ही अंकल लियो को देखा था जो कि ग्रैंडफादर के साथ ही रहते थे, वास्तव में उनकी भी डेथ हो गई। और इसके बाद बूसाओ की याद करती है कि युल्लो एकेडमी के काफी सारे एल्डर्स इस फाइट में अपनी जान गंवा चुके थे। जिसके बाद बूसाओ की कहती है, धन्यवाद जियो यान, अगर आप नहीं होते तो युल्लो के युल्लो एकेडमी के और भी काफी सारे एल्डर्स उन्हें भी अपनी जान गंवानी पड़ती। और ऐसा कहते हुए बूसाओ की काफी ज्यादा सीरियस होती है। तभी जो यान कहता है, मैं भी युनलो एकेडमी का डिसाइबल हूँ और क्योंकि तुम युनलो एकेडमी को प्रोटेक्ट करने के लिए अटैक कर सकती हो तो क्या मैं अपनी अटैक की तो क्या मैं अपनी एकेडमी को प्रोटेक्ट करने के लिए फाइट नहीं कर सकता क्या? और ऐसा कहते हुए जोयान स्माइल करता है और थोड़ा सा सीरियस भी होता है।
तो ये वूसाओ की हंसते हुए कहती है, ये बात अलग है, युल्लुआ एकेडमी मेरा घर है। मेरे मॉम डैड के डेथ के बाद ये सब एल्डर्स मेरे अंकल की तरह थे, उन्होंने मेरी बहुत देखभाल की, लेकिन जब मेरी फैमिली मारी गई तब भी मैं कुछ नहीं कर पाई थी। जिसके बाद वो जोयान की तरफ देखते हुए कहती है, जोयान क्या तुम्हें पता है जब मैंने तुम्हें और यूमू को लड़ते हुए देखा तो मुझे काफी जेलिसी हो रही थी कि आखिरकार मेरे पास सबको प्रोटेक्ट करने की पावर क्यों नहीं है। साथ ही ऐसा बोलते हुए बूसाओ की काफी ज्यादा घबराई हुई लग रही होती है, यहाँ तक कि उसकी आंखों से आंसू को साफ साफ देखा जा सकता था। जिसके बाद बूसाओ की कहती है, जब मैंने एल्यूजनरी स्पिरिट रियल में फ्लेम लॉर्ड के इनहेरिटेंस को प्राप्त किया था तब सभी एल्डर्स को मुझ पे काफी ज्यादा उम्मीदें थी, लेकिन मैंने उन्हें वास्तव में निराश किया। ये सुनकर जोयान तुरंत ही बूसाओकी को देखता है और इसके बाद कहता है, तुमने बहुत अच्छा किया है, तुमने इतने सारे मोनार्च एम्परर लेवल के वॉरियर्स को अकेले ही रोका है, मैंने तो खुद देखा है तुम कैसे मोनार्च एम्परर लेवल के वॉरियर्स को बुरी तरीके से पीट रही थी। हालांकि जॉन को पता था कि इतना कहना काफी नहीं है। तभी बूसाओकी कहती है, क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुमने जो कहा वो मजेदार है? और ऐसा कहते हुए बूसाओकी एक सैड स्माइल पास करती है। दूसरी तरफ जोयान भी जानता था कि बूसाओकी का क्या मतलब था, तो ये बूसाओकी कहती है, अगर मैं अपनी पूरी पावर का भी यूज करती हूँ तब भी मैं एक एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर के लिए मैच नहीं हूँ। और जहाँ तक आपकी बात है, आप पहले ही एक मोनार्क कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर से लड़ सकते हैं। जोयान हमारे बीच का जो डिफरेंस है वो सच में काफी ज्यादा बड़ा है। और ऐसा कहते हुए बूसाओकी की आंखें बंद होती है और वो बिल्कुल एक नॉर्मल लड़की की तरह लग रही होती है, जिसे देखकर किसी को भी उसके ऊपर दया आ सकती थी। तभी जियान कहता है, फ्लेम लॉर्ड एशियन टाइम पे सबसे पावरफुल एक्सपर्ट में से एक थे, और अगर तुम फायर एम्परर स्क्रिप्चर को पूरी तरीके से समझ लेती हो तो एम्परर कल्टीवेशन लेवल की बात करने की जरूरत ही नहीं है, यहाँ तक कि हेवनली सावरेन लेवल का बंदा भी तुम्हारे लिए मैच नहीं होगा। और ऐसा कहते हुए जियान थोड़ा सा सीरियस होता है। तभी बूसाओकी भी हल्के से सिर हिलाते हुए कहती है, आप सही कह रहे हैं। तभी वूसाओकी अचानक जॉन की तरफ देखते हुए कहती है, मैं कल एकेडमी छोड़कर मिंग यांग डिवाइन डोमेन जाने का सोच रही हूँ और मुझे लगता है कि मैं अब तुम्हारे साथ नहीं जा सकती, मुझे माफ करना। ये सुनकर जोयान ज्यादा कुछ शौक नहीं होता क्योंकि उसने अंदाजा लगा लिया था। इसलिए जॉन कहता है, क्या तुम्हें वहाँ पे कोई चीजें पता चली हैं? जिस पर बूसाओकी कहती है, मैंने इन दिनों बहुत से लोगों से पूछा है, साथ ही मिंगयांग डिवाइन डोमेन और फ्लेम लॉर्ड के इनहेरिटेंस के बारे में मुझे काफी सारे रूमर्स पता चले हैं। हालांकि फ्लेम लॉर्ड ने पूरी ही ग्रेट वर्ल्ड में जर्नी की थी, लेकिन मिंगयांग डिवाइन डोमेन वो जगह है जहां पे उन्होंने फायर एम्परर स्क्रिप्चर को पूरी तरीके से समझा था और वो करीब वहां पर एक हजार साल तक रहे हैं। इसलिए मुझे लगता है कि उनसे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन मुझे वहां से मिल सकती है। जिसपे जॉन कहता है ठीक है, और इतना कह के जॉन चुप हो जाता है। जिस पर बूसाओ की स्माइल करती है और उसकी आंखों में आंसू होते हैं और इससे पहले कि जोयान कुछ कह पाता या कर पाता वो तुरंत ही कसकर जोयान को गले लगा लेती है और उसके बाद वो जोयान के कानों पे जाकर कहती है, अलविदा, अगर हम फ्यूचर में फिर से मिलते हैं तो क्या आप मुझे गले लगा सकते हैं? और इस टाइम पे ये जो वॉइस होती है ये काफी सॉफ्ट होती है, ना कि पहले की जैसे बेफिक्र। और इससे पहले कि जॉन कुछ कह पाता, बूसाओ की जोयान के हाथ को छोड़ती है और एक स्माइल पास करती है। और जॉन उसकी स्माइल और उसके फेस इंप्रेशंस को देखता है तो उसे ऐसा लगता है जैसे वो किसी उगते हुए सूरज को देख रहा हो, क्योंकि बूसाओ की काफी ज्यादा ब्यूटीफुल थी। तभी बूसाओ की बिना कुछ कहे तुरंत ही मुड़कर चली जाती है और जोयान उसी डायरेक्शन में देख रहा होता है जहाँ पे बूसाओ की गई थी। और इस टाइम पे जोयान काफी ज्यादा शांत दिखाई दे रहा था। साथ ही जोयान ने बूसाओकी के अंदर फील किया था कि इसके जो बिहेवियर और इरादे हैं काफी ज्यादा पावरफुल हैं और वो किसी के नीचे नहीं रहना चाहती बल्कि वो खुद स्ट्रांग बन के अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करना चाहती है। तो वुसाओकी को अपनी आंखों के सामने से गायब होते हुए देखकर जो यान के चेहरे पे अचानक ही स्माइल आ जाती है, क्योंकि जान को ये लड़की अपने जैसी ही लग रही थी। जैसे कि पास्ट में जो यान किसी के नीचे नहीं रहना चाहता था, बल्कि वो खुद मेहनत करके अपने और अपने लोगों को प्रोटेक्ट करना चाहता था, इसीलिए वो आउटर वर्ल्ड में निकला था। हालांकि जॉन ये सब सोच ही रहा होता कि तभी एक आवाज आती है, सीनियर बू क्या वो चली गई? और ये यूनर की आवाज होती है। तभी जॉन मुड़ता और यूनर को देखता है जिसने ग्रीन कलर के कपड़े पहने होते हैं। तो जोयान तुरंत ही कहता है वो मिंगयांग डिवाइन डोमेन पर गई है। और इसके बाद जोयान यूनर को कसकर गले लगा लेता है। तभी यूनर को जोयान की बॉडी से एक फैमिलियर स्मेल आती है जो कि बूसाओकी की थी, जिससे यूनर थोड़ा सा उदास होती है और इसके बाद कहती है मुझे पता है वो पिछले कुछ दिनों में काफी ज्यादा दुखी है, आखिरकार यूनलो एकेडमी के इतने सारे एल्डर्स मारे गए हैं, इसीलिए कोई भी इस चीज से परेशान हो सकता है। जिस पे जॉन कहता है ये सही है, वो बिल्कुल मेरे जैसी ही है, उसके पास अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करने की स्ट्रेंथ नहीं है, इसीलिए वो पावरफुल होकर अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करना चाहती है और इसीलिए वो अकेले जर्नी करने से पहले भी एक बार भी नहीं सोचती। तभी यूनर भी जॉन को कसकर पकड़ते हुए कहती है मिस्टर जोयान इन दिनों में हम कुछ सोच रहे हैं, न केवल मैं बल्कि सिस्टर काइलिन भी, हम लोग आपकी बिल्कुल भी मदद नहीं कर पा रहे और हम लोग काफी ज्यादा पावरलेस हैं। मुझे नहीं पता मिस्टर जोयान मैं आपकी मदद कैसे कर सकती हूँ। ये सुनकर जोयान उसे समझ में नहीं आता कि वो क्या कहे और वो यूनर को देखता है, जिसके बाद जोयान काफी देर बाद कहता है आप, काइलिन और फादर बाकी सभी लोग सेफ रहे हैं, यही मेरे लिए सबसे बड़ी मदद होगी। ये सुनकर यूनर स्माइल करती है और जोयान को दूर धक्का देते हुए कहती है मिस्टर जोयान, सिस्टर काइलिन और मैं हमेशा ही आपको पीछे से देखते हैं और आपके पीछे ही रहते हैं। साथ ही साथ तब से जब आप यूनलो एकेडमी आए हैं हम काफी ज्यादा खुश थे, क्योंकि हमने देखा था कि आपके पास उतनी पावर है कि आप हमें प्रोटेक्ट कर सकते हैं। इसलिए सिस्टर काइलिन उनके कैरेक्टर और बिहेवियर के बावजूद भी उन्होंने उन्होंने आपको ही अपना सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्टर मान लिया था। और उसके बाद यूनर की आवाज़ काफ़ी ज़्यादा भारी हो जाती है और वो कहती है और शायद ये इसलिए था क्योंकि ये दिन काफ़ी ज़्यादा आराम से गुजर रहे थे और हम काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्ट फील कर रहे थे, लेकिन इसके बाद यूनलो एकेडमी पर इतना बड़ा अटैक हो गया। साथ ही जब मैंने आपको बिस्तर पे पड़ा हुआ देखा तो मुझे लगा कि कोई मेरे दिल को चाकू से काट रहा हो, मुझे उससे नफरत है जिसने आपकी ऐसी हालत की है, और शायद सिस्टर काइलिन वो तो मुझसे भी ज्यादा नाराज होंगी। और ऐसा कहते हुए यूनर काफी ज्यादा नाराज दिखाई दे रही होती है। दूसरी तरफ जोयान वो तो हैरान होता है क्योंकि उसे समझ में नहीं आ रहा होता कि उसे क्या कहना चाहिए। तभी यूनर कहती है मिस्टर जोयान अगर अगली बार कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मैं और सिस्टर काइलिन आपके साथ खड़े होंगे, आपके साथ आपकी हर प्रॉब्लम को शेयर करने के लिए, ना कि आपके पीछे छिपकर आपको हमारी टेंशन लेने के लिए परेशान करने के लिए। तभी जोयान कहता है यूनर, और इस टाइम पे जोयान अपने दिल में काफी ज्यादा कंफ्यूज फील कर रहा होता है क्योंकि जोयान को पता था यूनर और काइलिन दोनों ही अपने क्लेन में सबसे पावरफुल पर्सन थे और दोनों ही के अंदर क्यून लेवल का बिहेवियर था और वो खुद को किसी दूसरे पर्सन के साथ प्रोटेक्ट होता हुआ फील बिल्कुल भी नहीं कर सकते थे, भले ही वो पर्सन जोयान ही क्यों ना हो। यहाँ पे क्यून मेडूसा के पास मेडूसा क्लेन की ब्लड लाइन थी और वो मेडूसा ट्राइब की क्वीन थी, जिसे समझाना तो दूर की बात, उससे बात करना भी मुश्किल था। और जहाँ तक यूनर की बात है तो वो थी तो काफी ज्यादा सॉफ्ट, लेकिन आखिरकार वो डुइकी कॉन्टिनेंट के गुक्लेन की यंग मिस थी और उसके पास डिवाइन ब्लड लाइन थी। इसीलिए जॉन तुरंत ही कहता है तो फिर तुम क्या करने का सोच रही हो? तभी यूनर कहती है चलो कैपिटल ऑफ कैओस में चलते हैं, वो जगह किसी की भी पावर को बढ़ाने के लिए काफी अच्छी जगह है। जिस सुनकर तो जॉन की खोपड़ी सुन्न हो जाती है और वो तुरंत ही कहता है नहीं, मैं आपको मना करता हूँ कि आप उस जगह पर नहीं जाएंगी। प्रेजेंट टाइम पे तो जोयान खुद ये कहने की हिम्मत नहीं कर सकता था कि वो खुद कैपिटल ऑफ कैओस में सर्वाइव कर सकता है या नहीं। यूनर और काइलिन की तो बात ही बहुत दूर की थी और अगर उनमें से किसी को भी कुछ भी हो जाता तो ये तो जोयान के लिए सबसे बड़ा दर्द होता। तभी यूनर स्माइल करते हुए कहती है इस बार मुझे मेरी विश को पूरा करने दो। जिसपे जॉन थोड़ा सा घबराते हुए कहता है क्या कोई और रास्ता नहीं है? और इसके बाद वो तुरंत ही घबराहट से यूनर को कसकर गले लगा लेता है, जैसे कि वो उसे छोड़ने से डर रहा हो। जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है ओ ठीक है, मेरे पास एक और अच्छा थॉट है। और अचानक ही जॉन को कुछ याद आता है जिससे जॉन काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाता है और यूनर के हाथ को पकड़ते हुए कहता है एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस, आप और काइलिन वहां कल्टीवेशन करने के लिए जा सकती हैं। तभी यूनर स्माइल करते हुए कहती है एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस, वहां एंटर होना इतना आसान कैसे हो सकता है? तभी जॉन कहता है मेरे पीछे आओ। और यू जोयान यूनर के हाथ को पकड़ते हुए तुरंत माउंटेन पीक की तरफ भाग जाता है। जिसके बाद हमें तियान झू माउंटेन दिखाया जाता है, जहाँ पे माउंटेन के नीचे एक मिस्टीरियस जगह पर एल्डर कुयोन और ग्रैंडमा बाई बैठे हुए थे और उनके सामने प्रोफाउंड एम्परर और हेवन सर माउंटिंग एल्डर बैठे हुए होते हैं और यूनलो एकेडमी के ग्रेट एल्डर सामने पीठ के पीछे हाथ किए हुए चल रहे होते हैं। तभी ग्रेट एल्डर कहते हैं यूमू के अकॉर्डिंग उसने ही नाइन डिसाइपल्स में से दूसरे का भी पता लगा लिया है। पहले से ही निपटना आसान नहीं था और अगर वो दोनों लोग एक साथ मिल जाते हैं तो स्टार डोमेन और भी बड़ी प्रॉब्लम में आ जाएगा। और ऐसा कहते हुए ग्रेट एल्डर थोड़ा सा टेंशन में दिखाई दे रहे होते हैं। तभी एल्डर कहते हैं नाइन डिसाइपल्स एक एक करके अपेयर हो रहे हैं तो हेवन उन लोगों पर अटैक क्यों नहीं कर रहा? तभी एल्डर कहते हैं नाइन डिसाइपल्स को पूरी तरीके से सील कर दिया गया था, लेकिन केवल सिंक्रोनाइजेशन की आर्ट ही ऐसा कर सकती है। बाकी होली आर्ट्स उन्हें हैवीली इंजर्ड तो कर सकती हैं, लेकिन ये उतनी इफेक्टिव नहीं होंगी। तभी हेवन सर माउंटिंग एल्डर कहते हैं जैसा कि यूमू ने बताया था एल्डर कुयुन को कि स्टार लॉर्ड जब मरा था तो स्टार स्काई टैबलेट वो भी डिस्ट्रॉय होकर पृथ्वी में बिखर गई थी और जो भी पर्सन स्टार स्काई टैबलेट को प्राप्त करेगा वही नया स्टार लॉर्ड बन जाएगा। और हमें लगता है कि उनकी आंखों में स्टार स्काई टैबलेट का अट्रैक्शन और स्टार लॉर्ड बनना सोल डेमन्स के कंपैरिजन में काफी ज्यादा जरूरी है, जो कि अभी तक अपनी पावर्स को गैदर नहीं कर पाए। लेकिन अगर हम उनके कदम उठाने का वेट करते हैं तो सोल डेमन्स और भी ज्यादा पावरफुल हो जाएंगे। तभी ग्रेट एल्डर वो काफी शांत होते हैं और उनके इंप्रेशन काफी अनसेटिस्फाइड दिखाई दे रहे होते हैं, जिसके बाद वो कहते हैं ये मामला भी स्टार लॉर्ड की गलती है, वो हमेशा ही इन बातों पर जोर देता रहा और उसने नेक्स्ट सक्सेसर को डिसाइड ही नहीं किया था। और इसके बाद लास्ट में यूमू के साथ फाइट में उसकी डेथ हो गई और इसके बाद बाकी सभी लोग स्टार लॉर्ड की पोजीशन के लिए लड़ने लगे। और ये पहले ही अच्छा है कि उन गार्डियंस ने इस पोजीशन के लिए एक दूसरे से फाइट नहीं की। तभी एल्डर कुयुन कहते हैं दो मास्टर ने जो कहा वो समझ में आता है, हालांकि यूमू उसके पास ब्लैक नेदर एम्परर और कैपिटल ऑफ कैओस में इतना पावरफुल क्लेन था, क्या आप दोनों को इसका बिल्कुल भी पता नहीं था? आप दोनों के ड्यूटीज का अपमान माना जा सकता है इसे। ये सुनकर हेवन सर माउंटिंग एल्डर एक हेल्पलेस स्माइल पास करते हैं और वो तुरंत ही कहते हैं एल्डर कोई आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? तभी ये देखकर कि ग्रेट एल्डर ने उसे नहीं रोका है, एल्डर कुयुन और किसी चीज की फिक्र नहीं करते और तुरंत ही कहते हैं, मैंने अपनी एकेडमी के दो डीन्स को देखा है, मैंने उनसे कैपिटल ऑफ कैओस के बारे में कुछ बातें सीखी हैं। और उस टाइम पे कैपिटल ऑफ कैओस के मास्टर सभी के बीच में खड़े हुए थे, अनबीटेबल थे और पावर हाउस थे और वो सक्सेसफुली एक होली सेंट बन गए थे। उसके बाद उन्होंने मिंगयांग डिवाइन डोमेन के डोमेन लॉर्ड को चैलेंज कर दिया था और उन्हें हरा भी दिया था। हालांकि लास्ट में उसे किसी अननोन पर्सन ने हरा दिया था, जिससे वो चुपचाप किसी अदर डोमेन में जाकर छिप गया था। साथ ही उसने कैपिटल ऑफ कैओस को क्रिएट किया था, लेकिन वो यहाँ से गायब हो गया था और उसके जाने के बाद उसका एकमात्र डिसाइबल कैपिटल ऑफ कैओस को मैनेज करता था। उसके बाद उस डिसाइबल को कैओस वर्ड का अर्थ तब समझ में आता है जब chaos of master of chaos ने कैपिटल ऑफ कैओस को क्रिएट किया था। वो सब कुछ हर एक बात को हटाकर केवल कैपिटल ऑफ कैओस को स्ट्रॉन्ग बनाने देना चाहते थे और किसी भी लॉ के कारण ना होने के कारण ये जगह और भी ज्यादा अराजक होती जा रही थी और वाइल्ड। और उसके बाद ये स्टार डोमेन की सबसे खतरनाक जगह बन गई, जिसने पूरे स्टार डोमेन को हिलाकर रख दिया। हालांकि उस डिसाइबल ने भी एक बैकअप स्ट्रेटजी को पीछे छोड़ दिया था और उसने हिडन तौर पर अपने तीन सबऑर्डिनेट्स को स्ट्रॉन्ग बनाया था और तैयार किया था। और जब तक कुछ भी कैपिटल ऑफ कैओस के फाउंडेशन को खतरे में नहीं डालता, उन्हें आगे बढ़ने की इजाजत नहीं थी। साथ ही उन तीनों सबऑर्डिनेट ने भी इसे एक्सेप्ट किया था, जो कि उनके मास्टर की डिजायर थी। और उन तीनों ने मरने से पहले अपने एक एक डिसाइबल को एक्सेप्ट किया था, जो कि कैपिटल ऑफ कैओस के नए हिडन प्रोटेक्टर बन गए थे। और आप दोनों ब्लैक नेदरलैंड एम्परर के साथ इस जनरेशन के हिडन प्रोटेक्टर हैं। हालांकि ब्लैक नीदरलैंड एम्परर आधे साल से सोल डेमन के कब्जे में है और उसके सभी कामों ने कैपिटल ऑफ कैओस के फाउंडेशन को डिस्ट्रॉय कर दिया है, लेकिन आप दोनों को अभी तक एक चाल चलनी चाहिए थी। क्या आप एल्डर्स की डिजायर के अगेंस्ट नहीं जा रहे हैं? और एल्डर क्यून वो सब कह देते जो वो जानते थे। और एल्डर क्यून की बात एंड करते समय टाइम प्रोफाउंड एल्डर और हेवन सरमाउंटिंग एल्डर दोनों ही चुप रहते हैं और उनकी आंखें साइन हो रही होती है जैसे कोई भी नहीं जानता था कि वो क्या सोच रहे हैं। तो वो कहते हैं, आई मीन ग्रेट एल्डर, तुम दोनों को इसके बारे में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इस बेवकूफ को बोलना नहीं आता, हो सकता है कि उसने तुम दोनों को नाराज कर दिया हो, मुझे उम्मीद है कि तुम उसे माफ कर सकते हो। और ऐसा कहते हुए ग्रेट एल्डर हंसने लगते हैं। तभी हेवन सरमाउंटिंग एल्डर तुरंत ही कहते हैं, आप सही कह रहे हैं, इस बार यूनलो एकेडमी काफी बड़े डिजास्टर में पड़ गई थी और ये हम दोनों की ही जिम्मेदारियां थी जिन्हें टाला नहीं जा सकता है। जिसके बाद वो याद करते हैं कि एल्डर सुजियांग बेहोश हो गए थे, हैवीली इंजर्ड हो गए थे, यूनलो एकेडमी का आउटर कोर्टयार्ड पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया था, कई स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन डिस्ट्रॉय हो गई थी। इसलिए वो तुरंत ही कहते हैं, इसके बारे में क्या ख्याल है, अगर हम आपकी कुछ मदद कर सकते हैं तो हम दोनों अपना सबसे बेस्ट करेंगे। ये सुनकर एल्डर कुयुन तुरंत ही दिल में खुश होते हुए कहते हैं, तो फिर मेरी एक रिक्वेस्ट है। जिसके बाद हमें बूटन पीक का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे एक स्पेशियल क्रैक क्रिएट होता है जो जियोयान, यूनर और काइलिन तीनों को अब्सॉर्ब कर लेता है। और इसके बाद वो लोग इंटर होते हैं एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस के अंदर, जहाँ चारों तरफ ब्लैक फॉग होती है और ऑरा काफी ज्यादा खतरनाक होता है। तभी यूनर और काइलिन एक दूसरे को देखते हैं और काफी ज्यादा शौक होते हुए एल्यूजनरी स्पिरिट को देख स्पेस को देखते हैं जो कि वास्तव में एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस था। तभी यूनर कहती है, मिस्टर जियोयान आपने ये कैसे किया? वो तो काफी ज्यादा सरप्राइज होती है। दूसरी तरफ काइलिन जो कि इंप्रेशन लेस तरीके से खड़ी हुई होती है वो भी जियोयान को देखती है। तभी जियान उन दोनों से कुछ भी नहीं छिपाता और ड्रैगन सोल बोन के बारे में उन्हें सब कुछ बता देता है, जिसे जुयो यान बुइन मेरिडियन से लेकर आया था और मिस्टीरियस एक्सपर्ट से समझौता किया था। साथ ही जियान नहीं चाहता था कि ये दोनों लड़कियां चिंता करे, इसीलिए जियान हर एक चीज नहीं बताता।
तभी जुआन कहता है एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस के रिसोर्सेज दिन ब दिन कम होते जा रहे हैं, इसलिए मेरा अंदाजा है कि स्टार स्काई एकेडमी अब इसमें इंटरेस्ट नहीं लेगी, इसलिए आप लोग यहाँ पे कल्टीवेशन कर सकते हैं, इसका इफेक्ट काफी अच्छा होना चाहिए। साथ ही जॉन को पता था कि यहाँ के अब जो एनर्जी बॉडी और मॉन्स्टर्स हैं वो काफी ज्यादा वीक हैं और ये दोनों लड़कियां मिलकर उनकी लंका लगा सकती हैं और खूब कल्टीवेशन कर सकती हैं। तभी यूनर भी एक रेयर स्माइल पास करते हुए कहती है ठीक है मिस्टर जियोयान, हम आपको निराश नहीं करेंगे। और उसके चेहरे पर एक स्माइल इतनी प्यारी होती है कि वो किसी को भी पागल करने के लिए काफी थी। तभी जोयान एम्परर फ्लेम के दो गुच्छों को यूनर और कालिन को देते हुए कहता है यह एम्परर फ्लेम है, अगर आप किसी खतरे का सामना करते हैं तो इसे रिफाइन करने के लिए ओरिजिन क्वी का यूज करना, मैं इसे तुरंत ही फील कर लूंगा। ये देखकर वो दोनों ही लोग ब्लू कलर की फ्लेम को तुरंत ही पकड़ लेती हैं और एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस के अंदर उड़ जाती हैं, क्योंकि वो जल्द से जल्द स्ट्रॉन्ग बनना चाहती थी। दूसरे दिन दोनों ही लड़कियों को ग्रे फॉग में गायब होते हुए देखकर कुछ देर तक जोयान वहीं खड़ा रहता है, जिसके बाद जोयान एक डायरेक्शन की तरफ देखते हुए सोचता है अभी उसकी पावर केवल seven star monarch emperor level पर है और वो अभी भी एम्परर कल्टीवेशन लेवल तक नहीं पहुंचा, जो कि उसने ब्लड आई से प्रॉमिस किया था। साथ ही जॉन को पता था कि नेद नेरा डोमेन के बारे में ब्लड आई को काफी कुछ पता होगा क्योंकि वो वहीं से है और वो उससे काफी सारी बातें जान सकता था। जहाँ पे बुइन मेरिडियन एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस के सेंटर में होता है और काफी लग्जीरियस और पावरफुल और से भरा हुआ होता है। साथ ही इसके भीतर काफी मिस्टीरियस सीक्रेट छिपे हुए होते हैं और जॉन अपनी प्रेजेंट टाइम की पावर के साथ कुछ एनर्जी बॉडीज और मॉन्स्टर से मिला था, लेकिन भाई खत्म, टाटा बाय बाय, लंका लगा दी थी अपने ठरकी ने उनकी। और यहाँ पे तो मोनार्च एम्परर लेवल के वॉरियर्स और मॉन्स्टर्स को दियोयान ऐसे मार रहा होता है जैसे कि कोई चींटियों को मार रहा हो। जिसके बाद जोयान बुइन मेरिडियन में पहुंच जाता है जहाँ पे ब्लड सी होता है और जॉन देख सकता था कि ब्लड खोल रहा होता है और जैसे ही जॉन उसमें कदम रखता है तो ब्लड सी तुरंत ही हवा में कंडेंस होकर ब्लड आई में बदल जाता है। तभी वो जोयान को देखते हुए काफी ज्यादा खुश होता है और उसकी आंखें तुरंत ही साइन होती हैं। जिसके बाद वो गुस्से में कहता है आप, आप केवल सेवन स्टार मोनार्च एम्परर पर क्यों हैं? और जॉन फील कर सकता था कि इस टाइम पे यह बंदा नाराज भी और काफी अनसेटिस्फाइड भी। जिसके बाद ब्लड आई कहती है आप यहाँ क्या कर रहे हैं? तभी जॉन कहता है मैं खासतौर पर सोल डेमन्स के नाइन डिसाइपल्स के बारे में पूछने के लिए आया हूँ। ये सुनकर ब्लड आई तुरंत ही कहती है सोल डेमन्स के नाइन डिसाइपल अपनी थोड़ी सी ताकत के साथ भले ही तुम इसके बारे में जानते हो, तुम आखिरकार उनका क्या कर लोगे? तभी जॉन सिर हिलाता है और उसके मजाक पे जॉन कुछ भी नहीं कहते हुए कहता है मैं नौवे डिसाइपल को कैसे मार सकता हूँ और मैं उसे सील तक नहीं कर सकता। तभी ब्लड आई कहती है तुम काफी मासूम हो, यहाँ तक सिंक्रो, यहाँ तक कि सिंक्रोनाइजेशन की आर्ट भी केवल उसे सील ही कर सकती है। आप क्या सोचते हो कि आप उसे पूरी तरीके से मार सकते हो? क्या तुम सपना देखना चाहते हो? उसकी बात को सुनकर जोयान थोड़ा सा उदास फील करता है और अपना सिर हिलाते हुए जाने वाला था। हालांकि तभी जब जोयान मुड़कर जाने वाला होता है तभी ब्लड आई कहती है बच्चे तुम्हारी कल्टीवेशन स्पीड बहुत धीमी है और तुम इतने लॉन्ग टाइम के बाद भी एम्परर कल्टीवेशन लेवल तक नहीं पहुंचे हो। तभी जोयान कहता है उस लेवल तक पहुंचने के लिए मैं तुमसे ज्यादा टेंशन में हूँ। और उसके बाद जोयान रुककर ब्लड आई को देखता है क्योंकि उसे पता था एम्परर कल्टीवेशन लेवल तक पहुंच जाने के बाद जोयान अपने मास्टर द्वारा छोड़ी गई उस इन्फॉर्मेशन को अनलॉक कर सकता था और साथ ही वो एंसेस्टर जियो जोयान और अपने मास्टर को वापस से रिवाइव करने के मेथड को भी जान सकता था। और भले ही जोयान ने हाई ग्रेड के फायर एसेंस को ऑब्जर्व किया हो लेकिन फिर भी वो सेवन लेवल तक ही पहुंचा था और उसका इफेक्ट पहले ही काफी अच्छा था। जिसके बाद जोयान कहता है नौवे डिसाइपल में से एक यूमू ओरिजिन में आ गया है और मुझे नहीं पता क्यों लेकिन उसकी नजर मुझ पर है, इसीलिए अगर मैं एम्परर कल्टीवेशन बन जाता हूँ और जिंदा रहता हूँ तो मैं जरूर ही आपकी मदद के लिए आऊंगा। और ऐसा कहते हुए जॉन स्माइल करते हुए जाने लगता है। तभी ब्लड आई तुरंत ही कहती है रुको, तुम यूमू के बारे में बात कर रहे हो, उसने वास्तव में अपनी सीलिंग फॉर्मेशन को तोड़ दिया और ओरिजिन में आ गया। और इस सॉफ्ट फेस इंप्रेशन के साथ ब्लड आई जैसे ही यह कहती है तो जियान तुरंत ही रुक जाता है। तभी ब्लड आई कहती है, लेकिन वो तुम पर नजर क्यों रखेगा? आखिरकार सोल डेमन्स के पास काफी सारे अजीब सी टेक्निक्स हैं, वो किसी भी चीज की परवाह क्यों करेंगे? क्या ऐसा हो सकता है कि वो आपकी एम्परर फ्लेम्स पे इंटरेस्टेड हो? और ऐसा कहते हुए ब्लड आई काफी ज्यादा कंफ्यूज होती है। तभी जियान के फेस इंप्रेशन चेंज नहीं होते और ब्लड आई की तरफ देखते हुए कहता है, आखिरकार एम्परर फ्लेम एक होली ऑब्जेक्ट है और सोल डेमन्स के पास इसका अट्रैक्शन होना बिल्कुल नॉर्मल है। इसके अलावा सोल डेमन्स चालों से भरे हुए हैं और उन्हें क्या करना है इसके लिए उन्हें रीजन की जरूरत नहीं होती। जो यान की बात को सुनकर ब्लड आई काफी ज्यादा गुस्से में चिल्लाते हुए कहती है, डैम इट, इतनी सारी चीजें आखिरकार क्यों हो रही हैं? और उसकी शॉक वेव से काफी ज्यादा फ्लक्चुएशन तैयार हो रहा होता है। आखिरकार काफी देर बाद ब्लड आई खुद को शांत करती है और जो यान की तरफ देखते हुए कहती है, सोल डेमन्स एक बार फिर से ग्रेट वर्ल्ड में अपीयर हुए हैं और ये निश्चित तौर पर काफी सारे लोगों का ध्यान अट्रैक्ट करेगी। साथ ही सोल डेमन्स क्लेन को वापस से रिवाइव करने के लिए वे काफी ज्यादा ईगोफुल होंगे, इसीलिए आपको इस टाइम का फायदा उठाना चाहिए और जितनी जल्दी हो सके अपनी ताकत को बढ़ाना चाहिए। हो सकता है एम्परर कल्टीवेशन तक पहुंचने के बाद आपको कोई रास्ता मिल जाए। तभी जो यान जो कि उदास होता है तुरंत ही कहता है, कौन सा तरीका? तभी ब्लड आई कहती है, जब सोल डेमन्स और नीदरलैंड डोमेन अलायंस में शामिल हो गए थे तो डार्क लॉर्ड ने सोल डेमन्स को रोक कर रखने के लिए बहुत कोशिश की थी। साथ ही सोल डेमन्स ने उस टाइम पे हर एक होली ऑब्जेक्ट को जितना ज्यादा हो सके अपने पास रखने की कोशिश की थी। और इस टाइम पे ब्लड आई धीरे धीरे ऐसे बोल रही होती जैसे कि वो पास्ट की इन बातों का जिक्र नहीं करना चाहती थी। जिसके बाद वो कहती है, मोनार्क फ्लेम एक होली ऑब्जेक्ट है, इसका मतलब है कि सभी मोनार्क फ्लेम या कि एम्परर फ्लेम एक में फ्यूज हो गई है और कोई भी एम्परर फ्लेम कितनी भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो इसके पास होली ऑब्जेक्ट का ऑरा नहीं होता, इसीलिए कोई भी या कि हर एक फ्लेम नए डिसाइपल को मारने के लिए काफी नहीं होगी। इसीलिए मुझे लगता है कि अगर आपको नाइन्थ डिसाइपल्स को मारना है तो एक ही टाइम पे आपको फाइव होली ऑब्जेक्ट का यूज करना होगा और हेवन और अर्थ के लॉ का यूज करते हुए आप उन्हें पूरी तरीके से मिटा सकते हैं, वरना वो कभी भी नहीं हारेंगे। तभी जॉन कहता है फाइव होली ऑब्जेक्ट, और उसके बाद जोयान का दिल कांप उठता है और वो तुरंत ही कहता है, तो आपका मतलब है कि अगर यूमू मेरे साथ फाइट करने आए तो मुझे सिर्फ फाइव होली ऑब्जेक्ट निकालने हैं। और ऐसे कहते हुए जोयान थोड़ा सा मजाक में कहता है। तभी ब्लड आई कहती है, बच्चे ध्यान से सुनो, साधारण सोल डेमन नाइन्थ डिसाइपल जिसके बारे में प-, मैंने पहले कहा ये नौवें डिसाइपल को मारने के लिए मेथड है, लेकिन जैसा कि आपने कहा ये ठीक वैसा ही है, इम्पॉसिबल, क्योंकि होली ऑब्जेक्ट कुछ ऐसी चीजें हैं जो किसी के भी लक को सप्रेस कर सकती हैं। हर डोमेन हर रियलम में इनके पास इतनी पावर होती है कि ये हेवन और अर्थ को भी डिस्ट्रॉय कर सकती है, इसीलिए यह किसी एक पर्सन को नहीं दी जा सकती, इसीलिए ये किसी भी एक पर्सन के पास नहीं होंगी और नाइन्थ डिसाइपल को कभी भी नहीं मारा जा सकता। यहाँ तक कि भले ही एक सुप्रीम लेवल का एक्सपर्ट ही क्यों ना हो, वो केवल एक्शन ले सकता है और उन्हें सील कर सकता है। और यहाँ तक कि अगर आप सभी एम्परर फ्लेम्स को एक में फ्यूज कर देते हैं तब जाके इसे एक होली ऑब्जेक्ट माना जा सकता है। हालांकि उस टाइम पे ये सबसे पावरफुल और स्ट्रॉन्ग होली ऑब्जेक्ट होगा जिसका कंपैरिजन किसी और से नहीं किया जा सकता। इसीलिए आपके पास जब तक और एम्परर फ्लेम्स होंगी आप नॉर्मल सोल डेमन्स को मारने में कैपेबल हो सकते हैं। और ऐसा कहते हुए ब्लड आई काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट दिखाई दे रही होती है और उसके द्वारा बताई गई चीजों से जो यान भी काफी हद तक काफी चीजें समझ गया था।
जिसके बाद ब्लड आई कहती है मैं केवल तुम्हें इतना ही बता सकता हूँ, कोई बात नहीं, इससे पहले कि तुम्हारी पावर बढ़े तुम सोल डेमन्स को नाराज मत करना और इस बात को याद रखना। जिस पे जियान स्माइल करते हुए कहता है ये मेरे ऊपर थोड़ी है। और इतना कहने के बाद जियान मुड़ता और चला जाता है। तभी ब्लड आई कहती है डैम इट, तुम यहाँ से चले जाओ, सीधा निकल जाओ, बहुत हो चुका, अब मेरे पास तुम्हारे लिए टाइम नहीं है। और इतना कहते हुए ब्लड आई वापस से ब्लड सी में कन्वर्ट हो जाती है और इसी के साथ ये एपिसोड भी यहीं पे एंड हो जाता है। तो हम मिलेंगे अब नेक्स्ट एपिसोड पे और देखेंगे कि क्या होने वाला है। काफी मजा आया इसमें। Okay, tata, bye bye.